हेलो नमस्कार, मैं Abhinay आप सबका Abhinay Learning Hub पे welcome करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि लगातार इतने दिनों से एक ही वादा मैं करता आ रहा था कि मैं आपको सारे सब्जेक्ट्स पढ़वाऊंगा, बहुत अच्छे तरीके से पढ़वाऊंगा। बट हमने एक बात ये भी देखी कि अगर हम किसी स्टार को लेकर आएँ तो उसको रोक के रख पाना बड़ा मुश्किल है। आप देखते होंगे हर जगह ये हाल है, इतनी ज़्यादा यूट्यूब में गंदगी मची हुई है, ये इसके टीचर को ले गया, वो उसके टीचर को ले गया। तो मैंने सोचा था, प्लान किया था, एक साल पहले डिसाइड किया था कि स्टार मैं खुद बनाऊंगा। आप जानते होंगे कि अभी तक आप Abhinay maths पढ़ रहे हैं A to Z quant batch में। आज हम लॉन्च करने जा रहे हैं Abhinay Learning Hub पे A to Z reasoning batch. जैसे कि आप देखते हैं कि यूट्यूब में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि लोग डेमो क्लासेस बनाते हैं। हमने क्या किया, A to Z quant batch में दिखाया कि यूट्यूब पे भी इस तरीके का बैच चल सकता है जहां आप हर चीज बहुत बारीकी से, A to Z मतलब सब कुछ कंप्लीट तरीके से पढ़ रहे हैं, एक ऑर्गेनाइज्ड वे में पढ़ रहे हैं, टॉपिक वाइज उनकी पीडीएफ मिल रही है, सब कुछ हो रहा है। तो उसी तरीके से हम लॉन्च करने जा रहे हैं आज A to Z reasoning course, जो आपको पढ़ाएंगे Abhishek sharma. ये मेरे छोटे भाई हैं और एक डेढ़ साल से ये लगातार reasoning पे काम कर रहे हैं, डेढ़ साल से पढ़ा रहे हैं। लेकिन हमने कहा कि यूट्यूब पे उसी दिन पढ़ाएंगे जब कॉन्सेप्ट जबरदस्त के साथ साथ सारा कंटेंट रेडी होगा, ताकि ये दिक्कत ना आए कि बच्चों को पीडीएफ नहीं मिल रही, सवाल रेडी नहीं है, आज क्लास नहीं हो पाई। इन्होंने खुद को तैयार करने में डेढ़ साल का वक्त लिया है। तो ये आपको reasoning पढ़ाएंगे Abhinay Learning Hub पे। और मैं आपको वादा देता हूं, आपको मुझसे फिर भी कुछ शिकायतें रहती हैं, हंसी मजाक ये वो, इनसे आपको वो भी नहीं रहेंगी। मतलब कि मेरा भी प्रो वर्जन आप कह सकते हैं। ये आएंगे, सवाल कराएंगे, ये बताएंगे कि reasoning का क्या महत्व है। जैसा कि आप देखते ही हैं कि आजकल पेपर में कट ऑफ जितनी हाई जा रही है, उस हिसाब से आप किसी भी सब्जेक्ट्स को छोड़ना या कम पढ़ना अफोर्ड नहीं कर सकते, यानी कि आपको reasoning में भी 50 में 50 मार्क्स के लिए तैयारी करनी पड़ेगी। तो reasoning का बेस्ट बैच लेकर आ रहे हैं हम, जहां पढ़ाएंगे आपको Abhishek Abhinay Learning Hub पे डेली क्लास होगी। स्टार्टिंग की कुछ क्लासेस अभी रिकॉर्डेड फॉर्म में हम आपको दे देते हैं, आप पसंद करेंगे, उसके बाद लाइव क्लासेस चलेगी। हमारा ध्येय ये नहीं है कि हमें बहुत बच्चों को पढ़ाना है। मैंने इनको भी कहा कि हमारा ध्येय बिल्कुल भी नहीं है कि नहीं नहीं लाखों लोग देखें, कोई जरूरी नहीं है। हम चाहते हैं कि कम लोग पढ़ें, लेकिन वो लोग पढ़ें जो वाकई में पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि देखिए पढ़ाई में वो एंटरटेनमेंट और एक्साइटमेंट नहीं है। ये कोई कॉमेडी वीडियो नहीं है जो सबको पसंद आएगी, ये जिनके पास दिमाग होगा वही पसंद कर पाएंगे। तो Abhinay Learning Hub लेकर आ रहा है आपके लिए A to Z reasoning batch. इसको प्यार दीजिएगा और ढंग से पढ़िएगा। एक कॉपी पेन उठा के आज इसके लिए भी डिसाइड कर दीजिएगा कि अब मैं कल से reasoning पढ़ूंगा। बाकी इस बैच के बारे में और क्या क्या है Abhishek भाई खुद आपको बताएंगे।
तो कैसे हैं दोस्तों आप सब लोग, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। जैसा कि अभी Abhinay सर ने बताया कि मैं आपको A to Z reasoning batch लेके आऊँगा, बिल्कुल सही बताया इन्होंने। एक्चुअली होता क्या है कि आप पता है reasoning कर सकते हैं, लेकिन आपको मेन क्या होता है कि आप कितने कम टाइम में reasoning में ज़्यादा सवाल अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, वही आपके लिए मेन है। ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर पाते। जैसे मान लीजिए आपके सीजीएल का पेपर होता है, आपको पच्चीस सवाल मिलते हैं, आप पच्चीस सवाल करने में एक घंटा टोटल मिलता है पूरे पेपर करने के लिए, जिसमें आपको चार सेक्शन कवर करने होते हैं। अब पच्चीस सवाल में मान लीजिए किसी बच्चे ने बीस मिनट में कर दिया पेपर, किसी बच्चे ने पंद्रह मिनट में कर दिया, किसी बच्चे ने दस मिनट में कर दिया, तो वैल्यू किसकी है? जो बच्चा दस मिनट में कवर करके बाकी का टाइम अपने बाकी तीन सेक्शन में दे पा रहा है, तभी वो कट ऑफ को पार कर पाएगा और अच्छे मार्क्स ला पाएगा। बस वही मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको reasoning, पूरी reasoning कितने सवाल करने हैं और कितने कम टाइम में करनी है। वैल्यू आपके लिए वो आपको क्या है, आप पता है सोचते हैं कि यार मैंने तो पुराने पेपर लगा लिए, बस मैं कराऊंगा पेपर। लेकिन आजकल जैसा पेपर का पैटर्न आ रहा है, जब तक उसमें आपको 25 सवाल चाहे मैथ के हों चाहे reasoning को, एटलीस्ट उसमें कम से कम आपको 5 से 10 सवाल तो एटलीस्ट ऐसे होने चाहिए कि जिसमें आपको ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े या ज़्यादा कैलकुलेशन ना करनी पड़े, तभी आप उसको कम टाइम में कर पाएंगे। क्योंकि आप खुद सोचो, अगर आप reasoning एटलीस्ट 8 से 10 मिनट में कर देते हो, बची कितनी आपको 50 मिनट बची। अब आपको 25 सवाल करने के लिए मैथ में भी कम से कम बीस पच्चीस पच्चीस मिनट चाहिए चाहिए 25 सवाल करने के लिए, बाकी आपको फिर कितने कम टाइम बचा, तो वो आप तभी कर पाएंगे जब आपको कुछ सवाल याद हो। तो जैसे जैसे मैं आपको कराऊंगा, बस आपको करना क्या है कि जो जो मैं आपको क्लास में कराऊं बहुत ध्यान से समझना, उस चीज़ को एक बार क्लास के बाद रिवाइज जरूर करना है, और जो बाकी आपको पीडीएफ मिलेंगी वो आपको करनी है। आप आसान सवाल खुद कर लेते हैं तो मेरा ऐसा नहीं है कि मैं आपको आसान सवाल ही कराऊंगा, मैं आपको वो लेवल के सवाल कराऊंगा जो आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो आप नहीं कर पाते, जो आपका अगर पेपर में आ जाए वैसा सवाल भी नहीं आएगा तो एटलीस्ट उस तरह का सवाल आए कि आपको ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े।
हाँ, स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत दिक्कतें होंगी कि भाई इनको भी नया नया यूट्यूब पे शुरू किया है, थोड़ा हमें क्या है कि आदत पड़ गई, अब हमें क्या बोलते बोलते इतनी आदत पड़ गई कि कुछ गलत भी निकल जाता है तो मैनेज कर देते हैं। इनको भी मैंने कह दिया कोई टेंशन नहीं है, कुछ निकल गया अरे भाई भूल गया मैं यार क्या करूँ, मतलब इतना जेन्युइन रहना चाहिए इंसान को। जो लोग नए यूट्यूब पे भी पढ़ाना स्टार्ट भी करने में उनके लिए भी ये सलाह दूंगा, देखिए नॉलेज होना एक अलग बात है, बट यूट्यूब पे पढ़ाने के लिए क्या होता है कि थोड़ा एक अलग तरीके का कॉन्फिडेंस चाहिए। अभी जैसे ये बैठ के पढ़ा रहे हैं, पेन टैप पे पढ़ा रहे हैं तो अलग है। तो मैंने इनको कहा, और भी लोगों को भी मैं कहता हूँ कि जैसे ही भूल जाओ, अरे यार भूल गया कोई बात नहीं, अभी अभी स्टार्ट किया है ना, फिर आ जाएगा दिमाग में। तो इतना दिल खोल के रखेंगे तो लोगों को भी वो चीज़ पसंद आएगी। तो चलिए फिर आप कल से आपके लिए आ रही हैं क्लासेस reasoning की, और जल्दी जीएस और इंग्लिश की भी आएंगी। धन्यवाद, thank you very much.
Thank you so much.